दोस्तों, ये पेपर है आंसर की का आज हुआ है जो पेपर चतुर्थ सेमेस्टर द्वितीय प्रश्न पत्र कह सकते हैं SAIKSHIK PRABANDHAN एवं प्रशासन की आंसर की। दोस्तों, जब भी आप टेट एग्जाम्स में जाते हो, किसी भी राज्य की बहन, किसी भी राज्य का छात्र देख रहा है इस वीडियो को, याद रखिएगा जब बीएड के एग्जाम, बीटीसी के एग्जाम्स होते हैं तो मनोविज्ञान के क्वेश्चंस आपके सेमेस्टर परीक्षाओं में ही होते हैं, वहीं से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। खैर, सभी बंदे देखेंगे इस वीडियो को और मनोविज्ञान के प्रश्नों को करेंगे। चलते हैं और जो पेपर आज देकर आए हैं वो आंसर की अपनी मिला लीजिएगा कि SAIKSHIK PRABANDHAN एवं प्रशासन में आपका पेपर क्या सही हुआ है। पंद्रह क्वेश्चन स्टार्टिंग के देखेंगे, फिर हम अतिलघु पर जाएँगे। पहला क्वेश्चन है आपके सामने कि निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक संसाधन के अंतर्गत आता है। देखो, संसाधन तीन प्रकार के होते हैं, भौतिक संसाधन की बात करते हैं, मानवीय संसाधन की बात करते हैं और वित्तीय संसाधन की बात करते हैं। जब भी हम यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन आपका नहीं होगा, ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। फर्स्ट में क्या आ जाएगा, ये सभी मानवीय संसाधन में आ जाता है, ये भी मानवीय में आता है, ये भी मानवीय में आता है, तो आपका भौतिक कौन सा हो जाएगा, option number three is right answer. Clear. Next है आपका दूसरा कि विद्यालय की बौद्धिक प्रयोगशाला होता है। देखो, बौद्धिक यानी कहीं ना कहीं मेंटल से रिलेट कर रहा है, मेंटली प्रॉब्लम से रिलेट कर रहा है, मानसिक स्थिति से रिलेट कर रहा है। ऑप्शन नंबर आपका टू इज राइट आंसर हो जाएगा, पुस्तकालय है आपका बौद्धिक प्रयोगशाला। नेक्स्ट है आपका तीसरा है कि समस्या समाधान का प्रमुख अंग क्या है। तो दोस्तों याद रखिएगा option number three is right answer हो जाएगा, निर्णयन प्रक्रिया। ये कम से कम चालीस परसेंट बच्चों ने गलत किया होगा, इस क्वेश्चन को अच्छी तरीके से देख लीजिएगा, आपके एग्जाम्स में टेट परीक्षा में काम आएगा। नेक्स्ट है ये मानवीय प्रबंधन के घटक क्या हैं। देखिए मानवीय प्रबंधन, मैंने कहा मानवीय प्रबंधन जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि कहाँ कहीं ना कहीं अध्यापक हो सकते हैं, छात्र हो सकता है, या फिर समुदाय, लोगों की बात हो जहां पर, वहां पर मानवीय जो है प्रबंधन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, fourth option is right answer, शिक्षक, छात्र, छात्राएं एवं समुदाय। नेक्स्ट है आपका समय सारणी को और दूसरे नाम से क्या जाना जाता है, विद्यालय की दूसरी घड़ी, अनुशासन, घंटा। बहुत से लोगों ने घंटा लगा के आए हैं, बिल्कुल सर गलत लगा के आए हैं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, फर्स्ट इज राइट आंसर, विद्यालय की दूसरी घड़ी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका विद्यालय के अभिलेखों का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, दंड का साक्ष्य, आवश्यक सूचनाओं को रखरखाव, या फिर अनियमितताओं का की जानकारी, या फिर निरीक्षण में सहयोग। याद रखिएगा जब भी हम अभिलेख, अभिलेख क्या होते हैं, पंजिका होती है, रजिस्टर्स होते हैं, ठीक है ना, ये सारे अभिलेख कहीं ना कहीं विद्यालय की एक अलमारी में, बहुत अच्छी अलमारी में जहां पर रखे हुए होते हैं, उन्हीं के अनुसार समय सारणी चलती है विद्यालय की। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, option number two is right answer, आवश्यक सूचनाओं का रखरखाव ही क्या कहलाता है, विद्यालय के अभिलेखों का मुख्य उद्देश्य है। क्लियर। नेक्स्ट चलता हूं यहां पर, व्याख्या ऐसे ही करता हूं अंदाज में दोस्तों, सारी क्लासेस आपकी दो दिन की बात है और सारी क्लासेस देखना इतनी गजब की मजा आ जाएगा कि हम टेट एग्जाम्स को क्रैक ही नहीं करेंगे, उड़ा देंगे, ठीक है। अगर हम चलते हैं यहाँ पर, कोठारी कमीशन ने उन्नीस सौ चौंसठ में, छाछठ में राष्ट्र निर्माण की संज्ञा किसे दिया गया था प्रतिभाशाली छात्रों को। देखिए जब भी हम बात करते हैं कोठारी कमीशन, तो कोठारी कमीशन में कोई भी हमें दिमागी नहीं लगाना, हमें कोठारी कमीशन पे जाना है अध्यापक पर। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी जो है थ्री इज राइट आंसर, या सी कह लें, ठीक है ना, अध्यापकों को यहां पर जाता है आंसर। नेक्स्ट है आपका SAIKSHIK पर्यवेक्षण का मुख्य उद्देश्य होता है। देखो SAIKSHIK पर्यवेक्षण क्या होता है आपको बताना हो, पता होना चाहिए।
पर्यवेक्षण का मतलब होता है सुपरविजन। इंग्लिश में इसको रूपांतरित करें तो सुपरविजन मतलब हो जाएगा जहाँ पर हम चीज़ों का निरीक्षण भी करते हैं और उसके साथ ही साथ क्या करते हैं, उसका निदानात्मक चीज़ें भी सोचते हैं कि इसकी निदान कैसे हो पाए। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, फर्स्ट इज राइट आंसर. शिक्षा की संपूर्ण प्रक्रिया में वांछनीय परिवर्तन करना, अगर कोई चेंजमेंट करना चाहते हैं तो भैया वो हो जाएगा चेंजमेंट। क्लियर। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर नौवां है कि राज्य शिक्षा संस्थान कहाँ स्थित है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कम से कम 50% बच्चे ने, बच्चियों ने यहाँ पर क्वेश्चन ये गलत किया होगा, सही भी किया होगा, और जिन्होंने सही किया है उनको मुबारकबाद, और जिन्होंने नहीं किया है वो टेट परीक्षा में, आने वाली टेट परीक्षा में गलत नहीं करना। सुनिएगा, राज्य शिक्षा संस्थान पूछ रहा है, इसलिए आपका लखनऊ नहीं होगा, ये S C E R T का बात नहीं कर रहा है मेरे भाई, यहां पर बात कर रहा है प्रयागराज हो जाएगा। Option number fourth is right answer. Nine का क्या हो जाएगा, fourth is right answer. Clear, Prayagraj हो जाएगा। नेक्स्ट है, विद्यालय में अनुशासन स्थापित करने में सहायक नहीं है पाठ्य सहगामी क्रियाओं का आयोजन, नैतिक शिक्षा की व्यवस्था, दंड की अधिकता या फिर शिक्षक अभिभावक सहयोग। देखिएगा बोला है कि नहीं है, कुछ बच्चे ने यही नहीं पढ़ा है इसलिए क्वेश्चन गलत हो गया है। तो जब भी नहीं है तो दंड की अधिकता नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, थ्री इज राइट आंसर. देखिए सारे मनोविज्ञान के क्वेश्चंस आपके सेमेस्टर, सेमेस्टर एग्जाम्स में आते हैं और सेम टू सेम ऐसा ही पेपर बीएड वाले सेमेस्टर एग्जाम्स में भी आपको मिलता है, बस क्वेश्चन का तरीका बदल जाता है, लेकिन मनोविज्ञान तो भैया एक ही हो जाती है सबकी। ग्यारहवां क्वेश्चन क्या है, राज्य हिंदी संस्थान कहां पर स्थित है। देखिएगा राज्य हिंदी संस्थान बच्चों ने यहां पर जो लगाया है वो बनारस लगाया है अगर, तो बिल्कुल आप सही हैं। नेक्स्ट है आपका ट्वेल्व नंबर आपका क्या है, ट्वेल्व नंबर आपका है कि विद्यालय प्रबंधन में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। देखो विद्यालय जब प्रबंधन करते हैं तो प्रबंधन में क्या होता है कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो फोकस होता है वो हमारा प्रधानाध्यापक पर होता है। Option number first is right answer. Clear. भूमिका की बात कर रहा है, छात्र की बात नहीं कर रहा है सर, यहाँ पर भूमिका की बात कर रहा है, ठीक है। बात करते हैं शैक्षिक प्रबंधन का महत्वपूर्ण पक्ष क्या है। देखो महत्वपूर्ण पक्ष पूछा है, यानी कहीं ना कहीं बोला है सकारात्मक पक्ष की बात करी है, ठीक है। तो यहां पर आपको बताना होगा कि सकारात्मक पक्ष की बात करी है तो क्या राइट आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया, तो देखिएगा इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अनुशासन, यानी fourth option is right answer हो जाएगा, ठीक है ना, अनुशासन हो जाएगा। नेक्स्ट चौदहवां क्वेश्चन है कि आप भैया कौन सी पाठ्य सहगामी क्रिया, पाठ्य सहगामी क्रिया तर्क शक्ति का विकास करती है। मैंने कहा पाठ्य सहगामी क्रिया क्या होती है, पाठ्य सहगामी क्रिया वो होती है जो सांस्कृतिक कार्यक्रम होता है। अगर आपका वाद विवाद होता है ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, फोर्थ इज राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। भगदड़ जैसी आपदाएं होती हैं जागरूकता या कुप्रबंधन से या फिर कढ़ाई होने से या फिर अधिक सुविधाओं से, तो आपका क्या हो जाएगा, आपका हो जाएगा question number option number two is right answer, कुप्रबंधन से हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, टू इज राइट आंसर, ठीक है, बहुत बढ़िया। कुशल प्रबंधन से आप क्या समझते हैं, कुशल प्रबंधन नॉर्मल सी बात है, आपने लिख ही लिया होगा। अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह, संस्थागत जो है नियोजन से आपका क्या आशय है। अगर हम बात करते हैं पूर्व नियोजित लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए, वही चीज़ है। लर्निंग कॉर्नर क्या है, कहीं भी किसी भी विद्यालय के कोने पर आप जो है कोई भी शिक्षा कम समय में ज़्यादा ग्रहण कर रहे हो, भैया नॉर्मल सी बात है, आपने लिख लिया होगा। समय सारणी के अनुसार जो है महत्व क्या है, समय सारणी अगर किसी भी कार्य को किया जाता है समयबद्ध तरीके से और समय सारणी का अगर हम विद्यालय के अनुरूप देखें तो क्या आप नहीं लिख सकते हो? समय सारणी का जो विद्यालय के अनुरूप में महत्व तो यह है कि अगर किसी विद्यालय की समय सारणी होगी तो आप कम समय में, यानी समय के अंदर रहते हुए उन कार्यों का निपटारा बिल्कुल हो जाएगा, ठीक है ना? बिल्कुल तरीके से। आप जैसे शिक्षण में देखते हो, पीरियड्स लगते हैं तो वहाँ पर भी आप एक तरीके से देखते हो कि शिक्षक और जो छात्र होते हैं उनके मध्य जो है शिक्षण बड़ा रुचिकर हो जाता है, जिज्ञासु हो जाते हैं। मिड डे मील, एमडीएम जो परियोजना चलती है आपके अपराह्न में चलती है और दोपहर में, ठीक है ना, वो भी एक समय सारणी के अनुसार ही चलता है। बात करते हैं शैक्षिक प्रशासन से आप क्या समझते हो? नॉर्मल सी बात है, ये पूरा आपका डिपेंड ही था चैप्टर, तो आपने बिल्कुल तरीके से लिख लिया होगा। आपदा प्रबंधन से क्या आशय है? आपदा प्रबंधन मानवीकृत आपदा होती है, एक होती है आपकी प्राकृतिक आपदा, ठीक है। मानवीकृत आपदा और प्राकृतिक आपदा का आप कैसे प्रबंधन करते हो, कम समय में कैसे प्रबंधन करते हो जिससे जो है कोई भी भयावह स्थिति पैदा ना हो, ठीक है। मानवीकृत आपदा में क्या आ जाता है, जैसे अगर हम बात करें अग्निकांड की, अगर हम आतंकवाद की बात करें, अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि प्राकृतिक आपदा, प्राकृतिक आपदा क्या है? प्राकृतिक आपदा में आप जो है कह सकते हो ज्वालामुखी है, बेलकेनोज है, क्लियर, भूकंप, अर्थक्वेक्स है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं भूस्खल, भूस्खलन है, तो ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। आपदा प्रबंधन से आप निपट सकते हो, इन चीज़ों से कैसे आप निपट सकते हो, इनका आपको यहाँ पर आशय बताना था। पर्यवेक्षण का उद्देश्य मैंने बताया, सुपरविजन की बात कर रहा है। सुपरविजन का मतलब है आपको किसी भी चीज़ का जांच करना है और उसका जांच करने के बाद उसके तौर तरीकों का मूल्यांकन भी करना है कि ये कैसे हमें निदान मिल सके, ठीक है ना। सुपरविजन इसका इंग्लिश मतलब होता है, आपने अच्छी भाषा में लिख लिया होगा। ग्राम समिति के कोई कार्य, अब भैया ग्राम से ग्रामीण हमारी सत्तर परसेंट जनसंख्या है, आपने आसानी से ग्राम समिति के बारे में लिखा होगा। अभिलेख से क्या आशय है? मैंने कहा अभिलेख, अभिलेख क्या होते हैं? अभिलेख तो वही तो होते हैं जो छात्र पंजिका होती है, शैक्षिक जो है अध्यापक पंजिका होती है, मिड डे मील पर जो पंजिका होती है, उन अभिलेखों को आपने जो है स्कूल में कैसे रखा है, किस अलमारी में रखा है, वहीं से सारा जो लेखा जोखा है आपके विद्यालय में, वही तो भैया है अभिलेख, ठीक है ना। एनसीटीई का फुल फॉर्म बताया, नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन जो है क्या हो जाएगा, नेशनल काउंसिल ऑफ बताएंगे, बढ़िया, हाँ, एनसीटीई का national council for teacher education, ठीक है ना, national council for teacher education हो जाएगा। हिंदी में लिखो चाहे इंग्लिश में लिखो, आपको लिखना है। जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान यानी डाइट के बारे में बात कर रहा था, डाइट के बारे में बात कर रहा था, उनके विभाग के बारे में बात कर रहा था, ठीक है, बहुत बढ़िया। जैसे शैक्षिक नियोजन एवं प्रबंधन एक विभाग की बात होती है, ठीक है, ऐसे ही हम बात करते हैं सेवानिवृत्त वाले विभाग की बात करते हैं, तो ऐसे दो चार आपको लिख लेने थे। मानवीय संसाधन से आपका क्या आशय है? सिंपल सी बात करिए, मानवीय संसाधन में क्या आ जाता है, छात्र छात्राएं जो है आ जाती हैं, समुदाय आ जाता है, आपका प्रधानाध्यापक आ जाता है, ठीक है, ये चीज़ें आ जाती हैं। शिक्षक अभिभावक के संघ के उद्देश्य बताइएगा, अगर बच्चा आपके स्कूल में पढ़ रहा है तो शिक्षक को ऐसे सामाजिकता के तरीके से पेश आना चाहिए। उनके पेरेंट्स की मीटिंग भी आजकल स्कूल में होती है, इसलिए पेरेंट्स मीटिंग को, मीटिंग को हम बहुत इंपॉर्टेंस देने लगे हैं। कहीं ना कहीं हम विद्यालय को सामाजिकता से जोड़ रहे हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उद्देश्य बताने थे आपको, दो लाइन में उद्देश्य लिखने थे क्योंकि ये अति लघु था। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर किन्हीं चार प्राकृतिक आपदाओं के नाम लिखो, भैया क्या मैंने बताया नहीं अभी, ज्वालामुखी हुआ, आपका बेल्कोनोज हुआ, ठीक है ना, यहाँ पर ज्वालामुखी की बात कर रहे हैं, वही बात है बेल्कोनोज की, वही अर्थक्वेक्स की बात है, भूकंप की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, बाढ़ की बात कर लो, ठीक है, भूस्खलन की बात कर लो, कुछ भी आपको आए भैया लिख सकते हो, ठीक है।
विज्ञान शिक्षण में प्रयोगशाला का महत्व बताइएगा। अगर विज्ञान शिक्षण में प्रयोगशाला की महत्व अगर नहीं लिख पा रहे हो तो फिर क्या लिख पा रहे हो? अगर कोई भी बच्चा सीखता है तो इमेजेस के दौरान सीखता है, और इमेजेस के दौरान अगर हम कह सकते हैं उसको कि अगर बच्चा को प्रयोग करके सिखाया जाए तो बच्चा जल्दी सीखता है। यानी अगर हम रटकर चीज़ों को याद करेंगे तो नहीं कर पाएंगे, अगर हम उसी चीज़ को अगर हम प्रयोग के माध्यम से सिखाएंगे तो चीज़ें बिल्कुल दिमाग में बैठ जाएंगी, सटीक बैठ जाएंगी, कम समय में ज़्यादा नॉलेज हो जाएगी बच्चों को, आसानी से इनका महत्व लिख सकते थे। ठीक है, हर विद्यालय में चाहे छोटी प्रयोगशाला हो चाहे कैसी भी हो, लेकिन एक प्रयोगशाला होनी चाहिए भैया। ठीक है, बहुत बढ़िया, मज़ा आ गया दोस्तों। यहाँ पर ये तीस क्वेश्चंस आपके फटाफट व्याख्या के लिए मैंने आपके फर्स्ट पेपर की भी व्याख्या कर दी है, आपके मैथमेटिक्स के पेपर की भी व्याख्या करूंगा। ठीक है, नीचे आपको लिंक मिल जाएंगे। जय हिंद, जय भारत, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। कितना आपका लेवल गया है पंद्रह के बहुविकल्पी में, वो भी हमें बताएं। जय हिंद, मुस्कुराते रहिएगा। नेक्स्ट आपके एग्जाम की शुभकामनाएं।